हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हम लोगों ने एलटी_शिक्षण_अभिरुचि पर एक विशेष सीरीज चलाई हुई है जिसमें हमने काफ़ी सारे पार्ट पहले ही अपलोड कर दिए हैं। अगर आप लोगों ने वो पार्ट्स नहीं देखे हैं या फिर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल पर जाइए और प्लेलिस्ट में जाकर आप उनका अवलोकन कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में हमने एलटी_शिक्षण_अभिरुचि के नाम से वो प्लेलिस्ट बनाई है, वहाँ पर आपको सारे पार्ट्स अवेलेबल हो जाएंगे। तो दोस्तों, इसी के क्रम में आज हम आपके लिए 25 महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न लेकर आए हैं, क्योंकि दोस्तों लगातार टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, जो हमने ज्ञान प्राप्त किया है उसका बीच-बीच में परीक्षण करते रहना भी काफ़ी आवश्यक हो जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, प्रश्न संख्या 1 है, अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन क्या है? उस अनुकूल परिस्थिति को कहते हैं जिसमें बच्चे सीखते हैं, बच्चों को नई बातें सीखने को उकसाती है, परीक्षण का परिणाम है, अभिप्रेरणा और सीखने की इच्छा दोनों एक ही बात है। देखिए दोस्तों, अगर हम अभिप्रेरणा की बात करें तो अभिप्रेरणा एक ऐसा बल है जो व्यक्ति के अंदर उत्पन्न होता है, ओके, ना कि कुछ ऐसी चीज जिसे शिक्षक छात्र में अपनी ओर से पैदा करते हैं। तो यानी ये एक ऐसा बल है जो बालक को नई बातें सीखने को उकसाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जो अभिप्रेरणा है, अभिप्रेरणा दोस्तों छात्र के अंदर एक ऐसा बल है जो व्यक्ति के अंदर उत्पन्न होता है और उसको नई बातें सीखने को उकसाता है। तो इसका राइट आंसर है बी, यानी बालक को नई बातें सीखने को उकसाती है अभिप्रेरणा। अगला क्वेश्चन, अच्छे शिक्षक को किसका ज्ञान होना चाहिए? बाल मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान, व्यवहारिक मनोविज्ञान या उपरोक्त सभी। देखिए दोस्तों, एक अच्छा शिक्षक होगा उसको बाल मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, शिक्षा मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए, व्यवहारिक मनोविज्ञान का भी ज्ञान होना चाहिए। उसको चाइल्ड साइकोलॉजी के बारे में भी आना चाहिए, एजुकेशनल साइकोलॉजी के बारे में भी पता ना, पता लगना चाहिए, और जो चीज़ें उस, जो पढ़ा रहा है सैद्धांतिक रूप से उसका व्यवहारिक रूप में किस तरह से प्रयोग किया जाता है उसकी साइकोलॉजी भी उसको आनी चाहिए। तो इस तरीके से उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ईजी है। इसके बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, छात्र को क्या और कितना पढ़ाया जाए इस बात का निर्णय अध्यापक करता है या शिक्षा के किस सिद्धांत के अंतर्गत आता है। दोस्तों, हम लोगों ने शिक्षण के सिद्धांत के बारे में भी पढ़ा था। आपने अगर मेरी वीडियो देखी होगी उसमें हमने कई तरह के सिद्धांत बताए थे, रुचि का सिद्धांत, माइवेटिक सिद्धांत, नियोजन का सिद्धांत, जीवन से जोड़ने का सिद्धांत। ओके, अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप उसको देख सकते हैं, तो आपको बहुत इजीली ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। तो जो चयन का सिद्धांत होता है यानी कि प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन, ओके, तो छात्र को क्या पढ़ाया जाए और कितना पढ़ाया जाए ये यह डिसाइड करता है, ठीक है ना। तो आप कोई भी जब आप पाठ्य सामग्री है उसका चयन उद्देश्य के अनुसार ही किया जाता है। पाठ में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि उस स्तर के छात्रों के लिए बेकार हो सकती है, ठीक है ना। तो जो अध्यापक है वो छात्रों के स्तर, उनकी रुचि और उद्देश्यों को ध्यान में रखकर केवल उसी सामग्री को शिक्षण के लिए चुना जाना चाहिए जो बच्चों के लिए सार्थक हो और आगे उनके भविष्य में काम आए और उनको समझने योग्य भी हो। तो यहाँ पर जो चयन का सिद्धांत है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि छात्र को क्या पढ़ाना और कितना पढ़ाना है, यह निर्णय अध्यापक करता है। तो ये चयन के सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, शिक्षा का प्रेरणा का सिद्धांत का क्या अर्थ है? अभी हमने पढ़ा मोटिवेशन क्या होता है। मोटिवेशन अभी हमने बोला कि जो एक ऐसा आंतरिक बल होता है जो बच्चों को नई चीज़ें सीखने के लिए उकसाता है, यानी कि छात्रों में रुचि उत्पन्न करता है। तो बहुत सिंपल है। तो शिक्षा का जो प्रेरणा का सिद्धांत है वो क्या है? प्रेरणा छात्रों में रुचि उत्पन्न करती है। प्रेरणा छात्रों में स्मरण शक्ति को तीव्र करती है, बिल्कुल गलत है। अनुभव भी प्रदान नहीं करती है और छात्र अपने नए अनुभव को पुराने अनुभव से जोड़ता है, ये भी आपका गलत है, ठीक है ना। तो जो प्रेरणा है वो छात्रों में रुचि उत्पन्न करती है, यह इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का रुचि का सिद्धांत क्या बताता है? देखिए इसको बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंटरेस्ट। इसके बारे में भी हमने डिस्कस किया था दोस्तों कि अगर शिक्षण कार्य में बच्चे रुचि लेंगे तभी शिक्षण कार्य सफल होता है, यानी कि शिक्षण तभी किया जाए जब छात्रों की उसमें रुचि हो, और यदि रुचि ना हो तो शिक्षण से पूर्व रुचि पैदा करनी चाहिए। तो इस तरीके से देखा जाए तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पर बी बैठता है। तो यानी जो शिक्षक है उसको बालक में सीखने की रुचि पैदा करनी चाहिए। हालाँकि दोस्तों वैसे देखा जाए तो इसका ऑप्शन नंबर जो डी है वो भी राइट है, तो एक तरीके से थोड़ा कॉन्ट्रडिक्शन इसके ऑप्शन हो गए, कोई बात नहीं, लेकिन जो इसका बिल्कुल सही आंसर बैठता है वो मेरे हिसाब से बी बैठता है। हालाँकि इसका आंसर डी भी हो सकता है। अब आप बताइएगा कि आपको क्या सही लगता है इसका आंसर, ठीक है। तो आप इसका आ, मेरे को बताइएगा कि आप कमेंट बॉक्स में आप क्या सोचते हैं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए। देखिए सिद्धांत तो यही बताता है कि जो शिक्षक है उसको बालक में सीखने की रुचि पैदा करनी चाहिए। हालाँकि ये ये भी बताता है कि अगर छात्रों को अगर सीखने की रुचि नहीं है तो वो उसमें मन लगाकर कार्य नहीं करते हैं। ये भी बिल्कुल इसका सही आंसर है। तो अब आप बताइए कि इसका आंसर क्या होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन, किसी अच्छी परीक्षा में तीन गुण जरूरी होते हैं। अगर आपने मेरी मापन और मूल्यांकन वाली वीडियो देखी होगी तो आपको पता लगेगा कि भाई एक अच्छी परीक्षा के लिए तीन गुण होने बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले उसकी वैलिडिटी, दूसरी रिलायबिलिटी और तीसरी आपकी जो उसकी बिहेवियरल यानी उसका व्यवहारिकता कैसी है, ठीक है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसकी वैधता कितनी अच्छी है, विश्वसनीयता और व्यवहारिकता, ठीक है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मापन एवं मूल्यांकन वाली वीडियो देख सकते हैं, अगर आप नहीं देखिए कोई बात नहीं, अभी मैं मापन और मूल्यांकन पे एक और वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि वैधता, विश्वसनीयता और व्यावहारिकता कितने इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट हैं किसी भी आपके एग्जामिनेशन के, ठीक है ना, या किसी टेस्ट के। तो एक परीक्षण है वो वैध हो, विश्वसनीय हो, व्यावहारिक हो, यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। आप इस चीज तीन वर्ड को आप ध्यान में रखेंगे, वैधता, विश्वसनीयता और व्यवहारिकता। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का एक सिद्धांत है कि बालक के पूर्व ज्ञान को जानकर उससे जोड़कर नया ज्ञान दिया जाए। बालक का पूर्व ज्ञान आप कैसे पता लगाएंगे? उनके माता-पिता से पूछकर, उनके साथ बात करके, उनसे प्रश्न पूछकर या मनोविज्ञान की पुस्तक पढ़ के। तो भाई इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों? आप जब आप उनके पूर्व ज्ञान का पता कैसे लगाएंगे? उनसे प्रश्न पूछकर, बहुत सिंपल है, ठीक है ना। माइवेटिक सिद्धांत भी यही कहता है, जो ये सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? सुकरात थे, या इसको प्रश्नोत्तर विधि भी बोला जाता है कि आप क्या करते हैं, लगातार प्रश्न पूछते हैं। प्रश्न से आपको क्या होता है कि उनके पुराने ज्ञान का पता लगता है, यानी कि जो उनका पूर्व ज्ञान है उसके बारे में आपको पता लगता जाता है। फिर आप क्या करते हैं, क्रमबद्ध प्रश्न बनाते हैं और लगातार प्रश्न पूछ के उनके पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़ देते हैं। जो आपका जो अंतिम प्रश्न होता है वो प्रकरण से संबंधित होता है, है ना। तो इस तरीके से आप प्रश्न पूछ पूछ कर उनके पूर्व ज्ञान का पता लगाते हैं और फिर उसको नवीन ज्ञान से जोड़ते हैं। तो ये आपका, उनसे आप क्या करेंगे, सिंपल है कि प्रश्न पूछेंगे, इसका राइट आंसर। इसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सीखने के अंतर्दृष्टि सिद्धांत को निम्नलिखित में से किसने बढ़ावा दिया था? देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है अंतर्दृष्टि सिद्धांत, या हम इसको बोलते हैं सूझ का सिद्धांत, ये भी बोला जाता है, ठीक है। तो इसको किसने बढ़ावा दिया था दोस्तों? गेस्टाल्टवादी, जो गेस्टाल्ट सिद्धांतवादी थे इन्होंने, जैसे कि कोहलर हो गए, कॉफी हो गए, ये लोग आपके क्या थे, गेस्टाल्टवादी थे। इन्होंने माना कि भाई जो कोई भी आपका मनु मनुष्य है चाहे पशु है, वो एकदम से किसी भी उद्दीपन के प्रति अनुक्रिया नहीं करता है, वो सूझ का भी इस्तेमाल कर सकता है, अपनी सूझ का प्रयोग करके भी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकता है। तो यहाँ पर एक जो गेस्टाल्टवादी हैं, तीन तरह के मैंने आपको बताए थे अपनी वीडियो में, आप तीन तरह के आपके विचारधारा वाले लोग हैं। एक है व्यवहारवादी, दूसरे थे आपके संबंध या सहचार्यवादी और तीसरे थे गेस्टाल्टवादी। तो गेस्टाल्टवादी में कौन-कौन आते थे? कोहलर आते थे। कोहलर ने क्या किया था? वन मानुस चिंपैंजी था ना, जो कि जिसका नाम क्या था? सुल्तान, उस पर प्रयोग किया था। तो इन्होंने सूझ का सिद्धांत यानी कि अंतर्दृष्टि के सिद्धांत को बताया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसके बाद बहुत सिंपल क्वेश्चन, सीखने के नियम के प्रतिपादक हैं। सीखने के नियम के प्रतिपादक कौन थे दोस्तों? थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने सीखने के नियम दिए थे, या इसको हम अधिगम के तीन नियम इन्होंने दिए थे। कौन-कौन से थे? एक था तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। इसके अलावा इन्होंने पाँच गौण नियम भी दिए थे, जिनको हमने अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, ठीक है ना। तो जो तीन मुख्य नियम है वो कौन-कौन से हैं? एक आपका तत्परता का नियम, ठीक है ना, लॉ ऑफ रेडीनेस। इसके बाद अभ्यास का नियम, लॉ ऑफ एक्सरसाइज एंड प्रभाव का नियम यानी कि लॉ ऑफ इफेक्ट। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखने का मतलब ज्ञान का निर्माण करना है। देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है आपका थोड़ा सा आगे सिलेबस का है, अभी हमने इसके बारे में डिस्कस नहीं किया है। हालाँकि आप समझ लीजिए कि ज्ञान निर्माण की जहाँ पर बात आ जाती है तो वहाँ पर पियाजे का संज्ञानात्मक सिद्धांत आ जाता है, यानी कि आपकी कॉग्निटिव थ्योरी ऑफ पियाजे, ठीक है ना। तो जीन पियाजे की जो थ्योरी थी वहाँ से इसका सीधे सीधे लिंक बैठता है। तो किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखने का मतलब ज्ञान निर्माण करना है, इनका मतलब था कि भाई सीखने का मतलब है ज्ञान का निर्माण। ओके, अगला क्वेश्चन, सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया, यह कथन किसने दिया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये कथन है। मैंने आपको पहली अपनी वीडियो जब अधिगम वाली मेरी वीडियो आई थी तो मैंने आपको सबसे पहले यही जो कथन है इसके बारे में बताया था। तो उसको किसने दिया था दोस्तों? स्किनर ने कथन दिया था कि जो सीखना है व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सीखने में हम क्या करते हैं दोस्तों? अपने अनुभव के आधार पर ना, हम अपने अनुभव के आधार पर अपने व्यवहार को परिवर्तित करते हैं। तो अपने अनुभव के आधार पर व्यवहार को परिवर्तित करना ही आपका क्या है, अधिगम है। इसके बारे में भी हमने पढ़ा था, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है कि सीखने की प्रक्रिया का प्रथम सोपान क्या है? अब आप बताइए, पाठ्यपुस्तक पठन, रुचि, अनुभव या जिज्ञासा। देखिए अभी हमने बात इसके बारे में डिस्कस किया था, भाई अगर आप सीखना चाहते हैं तो उसके लिए आप सबसे पहले क्या होना चाहिए आपके अंदर, उसके लिए जिज्ञासा होनी चाहिए, यानी कि क्यूरियोसिटी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो जो इसका पहला जो स्टेप होगा वो होगी जिज्ञासा, कि आपको सीखने की जिज्ञासा है, ठीक है ना। तो सीखने की प्रक्रिया का जो प्रथम सोपान है वो है दोस्तों जिज्ञासा।
इसके बाद अगला अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत है। अभी मैंने आपको बताया कि जो अधिगम के हमने अलग-अलग सिद्धांत देखे थे, व्यवहारिक सिद्धांत और इसके अलावा जो संबंध और सहचार्यवाद का सिद्धांत और गेस्टाल्टवादी। अब व्यवहारिक सिद्धांत में आपके कौन-कौन से सिद्धांत आते हैं? ये आपके आते हैं, एक तो आता है पहला उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत। उद्दीपन अनुक्रिया में आपका इसके बाद उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत के बाद कौन सा सिद्धांत आता था दोस्तों? क्रिया प्रसूत का सिद्धांत, और इसके अलावा आपका जो शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, ठीक है ना। और इसके अलावा जो शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत के अंतर्गत ये प्रबलन सिद्धांत भी आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, संबंध यानी कि आपका कंडीशनिंग थ्योरी और आपका रिस्पॉन्स थ्योरी, तो इसको बोलेंगे कंडीशनिंग यानी कि सी आर थ्योरी बोलेंगे, कंडीशनिंग रिस्पॉन्स थ्योरी। ये दोस्तों किसके द्वारा दी गई? पावलोव के द्वारा। ओके, इसके बाद जो आता है स्किनर का क्रिया प्रसूत अधिगम यानी ऑपरेट कंडीशनिंग थ्योरी। अब ऑपरेट, अ, जो थ्योरी है वो अभी हमने देख लिया कि भाई ऑपरेंट वाली जो थ्योरी है किसके द्वारा दी गई? स्किनर के द्वारा। प्रबलन का सिद्धांत ये इसको दिया गया था क्लार्क हल के द्वारा, ठीक है, इसको भी आप ध्यान में रखेंगे, हल ने इस सिद्धांत को दिया था। तो इस तरीके से देखा जाए तो सभी ये आपके व्यवहारिक सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं। तो ये आप, आप ध्यान में रखेंगे कि सभी के जो भी जो सिद्धांत है वो व्यवहारिक सिद्धांत के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, यानी व्यवहारवाद के अंतर्गत आते हैं, ठीक। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत दर्शाता है कि अपेक्षित व्यवहार के सन्निकट सकारात्मक प्रक्रिया या पुनर्बलन के फलस्वरूप व्यवहारात्मक विकास किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, अब ये जो सिद्धांत है ये इस तरीके से दिखा रहा है कि जो आप अपेक्षित व्यवहार है उसके सन्निकट अगर आप सकारात्मक प्रतिक्रिया तथा पुनर्बलन करेंगे तो उसके फलस्वरूप व्यवहारात्मक विकास किया जा सकता है, यानी कि व्यवहार में विकास किया जा सकता है। यानी कि यहाँ पर इन्होंने उद्दीपन का कोई भी जिक्र नहीं किया। तो दोस्तों जहाँ पर बात होती है ना उद्दीपन का, जहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं होता है तो वहाँ पर आपका क्रिया प्रसूत सिद्धांत आ जाता है। तो क्रिया प्रसूत को क्या बोलते हैं? ऑपरेंट अनुबंधन सिद्धांत बोला जाता है। आप इसको समझिए, देखिए जो स्किनर हैं, स्किनर का ये मानना था कि आपको कोई भी अनुक्रिया करने के लिए उद्दीपन की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना, उद्दीपन की आवश्यकता नहीं है। इसके लिए इन्होंने क्या किया था कि एक पिंजरे में चूहे को रखा था, सफ़ेद चूहे को, और वो चूहा इधर से उधर भागता तो उससे संयोगवश क्या होता था कि लीवर दब जाता, उसको भोजन मिल जाता, भोजन जब उसको मिल जाता तो उसको पुनर्बलन मिल जाता, ठीक है ना। तो उसने वो लीवर दबाना सीख लिया। जबकि दूसरे यानी कि जो आपके स्किनर हैं और पावलोव हैं, सॉरी, जो थॉर्नडाइक हैं और पावलोव हैं, पावलोव ने क्या प्रयोग किया था? उन्होंने कहा कि पहले दो उद्दीपन, उसके बाद होगी अनुक्रिया। उसलिए उन्होंने क्या किया, कुत्ते के सामने एक भोजन रख दिया। तो उनका ये मानना था कि पहले उद्दीपन फिर अनुक्रिया, ठीक। और इसके अलावा एक और, अ, थे जिनका नाम है थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक ने क्या माना कि पहले अनुक्रिया फिर उद्दीपन, ठीक। तो इसको आपने ध्यान में रखना है कि यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा सा इनकी जो थ्योरी है उसमें डिफरेंस है, ठीक है। अ, इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि यहाँ पर क्या क्या इनके बीच का डिफरेंस है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से आप आई होप कि इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। थोड़ा सा मैंने मिस्टेक बोल दी, थॉर्नडाइक नहीं, जो आपके जो स्किनर है, स्किनर ने क्या बोला, पहले अनुक्रिया फिर उद्दीपन, ठीक है। आप इसको ध्यान में रखना। कुछ वर्ड हैं जहाँ पर लिख रहा हूँ मैं, आर एस थ्योरी, देखिए आर एस थ्योरी और एक होती है एस आर थ्योरी, ठीक है ना। एस आर थ्योरी क्या कहती है, पहले स्टिमुलेंट देन रिस्पॉन्स, ओके। जबकि आर एस थ्योरी क्या बोलती है आपकी, पहले आपका रिस्पॉन्स एंड देन स्टिमुलेंट। तो ये आपका क्या है, क्रिया प्रसूत है, ये ध्यान में रखना है, ये आपका क्या है, क्रिया प्रसूत है। जबकि एस आर जो थ्योरी है उसमें आपके कौन कौन आएंगे, शास्त्रीय अनुबंधन आएंगे, ठीक है ना, और आपका जो उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत है वो इसके अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो इसको आप ध्यान में रखना। लेकिन ये सबके सब किसके अंतर्गत आते हैं, व्यवहारवाद के ही अंतर्गत आते हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे जब ये चीज़ आपकी क्लियर होनी चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, ऑपरेंट अनुबंधन आ गया। ऑपरेंट अनुबंधन यानी कि क्रिया प्रसूत का सिद्धांत है स्किनर के द्वारा। तो जो स्किनर की थ्योरी है वो कैसी वाली थ्योरी कहलाएगी दोस्तों, ये कहलाएगी आर एस थ्योरी, ये ध्यान में रखना। ये क्या कहलाएगी, आर एस, यानी पहले रिस्पॉन्स, यानी कि पहले चूहा भागा और फिर उसके बाद उसको क्या मिला, उद्दीपन मिला, और उद्दीपन का मतलब है कि उसका क्या हुआ, भोजन मिला उसको, ठीक है। यानी पहले उसने अनुक्रिया करी और फिर उसके बाद उसको भोजन मिला, यानी कि उसने किसका काम किया, यहाँ पर पुनर्बलन का काम किया, और फिर उस वो आगे जाके लीवर दबाना सीख गया, ठीक है ना। जबकि शास्त्रीय अनुबंधन और जो ये आपके उद्दीपन अनुक्रिया जो सिद्धांत है उसमें यह होता है कि पहले आप क्या करते हैं, स्टिमुलस देते हैं एंड देन उसके बाद क्या होता है, रिस्पॉन्स आता है। ये चीज़ को ध्यान में रखना, ठीक है। आप आई होप कि आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा ये क्वेश्चन, ठीक। इसके बाद अभी हमने डिस्कस किया था भाई तत्परता का नियम किसने दिया। भाई तत्परता के नियम अभी हमने बताया था कि जो सीखने के नियम है थॉर्नडाइक के द्वारा दिए गए थे। थॉर्नडाइक ने तीन सीखने के नियम बताए थे, तत्परता का नियम उसके अंतर्गत आता है, ठीक है ना। तत्परता का नियम का मतलब ही क्या है कि भाई अगर जब तक कोई प्राणी है अगर किसी सीखने के लिए अपने आप को तत्पर ना करे, ठीक, यानी कि अपने आप को किसी तैयार ना करे, तब तक अधिगम हो नहीं सकता। तो ये तत्परता का नियम है। तो उसको पहले अपने आप को क्या करना पड़ेगा, रेडी करना पड़ेगा किसी चीज़ को सीखने के लिए। तो वो क्या कहलाएगा, तत्परता का नियम। तो तत्परता बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको किसी भी कार्य को सीखने के लिए, इसको हम एक तरीके से मानसिक स्थिति का नियम भी बोल सकते हैं कि अगर आप मेंटल रूप से प्रिपेयर हैं तभी आप क्या कर सकते हैं, किसी चीज़ को सीख सकते हैं या अपने व्यवहार में परिवर्तन ला सकते हैं, ओके। इसके बाद कक्षा शिक्षण की सफलता का क्या रहस्य है। देखिए कक्षा शिक्षण की सफलता का क्या रहस्य होना चाहिए, आपके सामने चार ऑप्शन है, आप देख लीजिए पहले। कक्षा में पूर्ण अनुशासन, शिक्षक और छात्रों के बीच संतुलित और सुसंगत संवाद, दृश्य सामग्री की उपस्थिति और सामपट का प्रचुर उपयोग। देखिए अगर आप कक्षा में पूर्ण अनुशासन करेंगे तो जरूरी नहीं है कि आपके शिक्षण में क्या हो, सफलता हो, ठीक। इसका जो बिल्कुल सटीक ऑप्शन है वो है दोस्तों शिक्षक और छात्रों के बीच में संतुलित और सुसंगत संवाद। कहने का मतलब यह है कि जब तक शिक्षक और छात्रों के बीच में इंटरेक्टिविटी बढ़ेगी नहीं, इंटरेक्शन बढ़ेगा नहीं, तब तक आप शिक्षण की सफलता हो ही नहीं सकती। अगर आप अनुशासन है, पूरी तरह से अनुशासन है, तो एक तरीके से वो तो प्रभुत्ववाद हो गया।
आप ठीक है, बच्चे कक्षा में हो सकता है कि अनुशासित रूप से बैठे हुए हों, लेकिन उनको कुछ भी समझ में ना आए, ठीक है, क्लास में चुपचाप बैठे हुए हैं, कोई एक्टिविटी नहीं कर रहे, ना इधर देख रहे ना उधर देख रहे, लेकिन उनका जो मन है वो हो सकता है वो कहीं और गया हो, है ना, आप पढ़ा कुछ और रहे हैं, उनका ध्यान कहीं और है, ठीक। इसके बाद आप दृश्य सामग्री की उपस्थिति से क्या कर लेंगे भाई, अगर आप सपोज करो कोई भी चीज़ है उसकी उपस्थिति से क्या करना है, उसका प्रयोग भी तो आना चाहिए ना, तो उसकी उपस्थिति से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। श्यामपट्ट का भी आप प्रचुर उपयोग कर लीजिए, ठीक है, श्यामपट्ट का आप बहुत अच्छे से उपयोग कर ले, लेकिन बच्चे उसको देख रहे हैं, लेकिन देख उतर रहे हैं, लेकिन ध्यान कहीं और है, तो फिर वही वाली बात हो जाती है कि शिक्षण की सफलता तभी होगी जब बच्चे आपके प्रति क्या करेंगे, अनुक्रिया करेंगे। और आज के ज़माने में जो डेफिनेशन है वो तो यही है ना कि भाई अधिगम क्या कहलाता है, अधिगम ये कहता है कि भाई छात्र कितनी अनुक्रिया कर रहा है, आपके प्रति कितने व्यवहार, कितना रिस्पॉन्स कर रहा है, तभी हम कहेंगे ना कि भाई हाँ कि जो शिक्षक है वो अच्छा पढ़ा रहा है। अब एक तरफ से शिक्षक बोले जा रहा है और छात्र कुछ नहीं, बस देखे जा रहा है और कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, भले ही आप कितना अच्छा पढ़ा रहे हो, लेकिन छात्र को अगर कुछ समझ नहीं आ रहा, वो उसकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, तो वहाँ पर अधिगम नहीं कहलाएगा। शिक्षण जो प्रक्रिया है वो शिक्षण और अधिगम से पूरी होती है, ठीक है ना। शिक्षण अधिगम यानी कि सीखना और सिखाना दोनों है। खाली हम सिखाना ही नहीं करेंगे, सिखाना मतलब सीखना ही नहीं करेंगे कि मतलब मैं बोले जा रहा हूँ बोले जा रहा हूँ, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है कि बच्चे सीख रहे नहीं सीख रहे। तो जो शिक्षण प्रक्रिया है वो शिक्षण और अधिगम इससे पूरी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर जो शिक्षक और छात्रों के बीच में जब संतुलित और सुसंगत संवाद होगा तभी जाके आपका क्या होगा, शिक्षण में सफलता मिलेगी, ठीक है। इसके बाद आता है निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है। अभी जैसे हमने बताया था भाई सीखने का क्षेत्र क्या होगा बताइए। अभी हमने बताया था कि भाई जो सीखना है वो क्या है, अनुभव के द्वारा व्यवहार में परिवर्तन है। तो भाई अनुभवी क्या है, आप सीखते कैसे हैं, अपने अनुभव से तो सीखते हैं ना, तो बहुत सिंपल है। इसके बाद पावलोव ने सीखने के लिए अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। अनुबंधन प्रतिक्रिया सिद्धांत जिसको हम बोलते हैं क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी, ठीक है ना, शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। वो किस पे प्रयोग किया था इन्होंने, कुत्ते पर प्रयोग किया था, ठीक है ना। इस इस संबंध में सिंपल ये है कि हम क्या करते हैं, एक उद्दीपक को रिप्लेस कर देते हैं। पहले हम उद्दीपक के प्रति जो अनुक्रिया करते हैं, अगर हम उससे दूसरे उद्दीपक को रिप्लेस कर दें उससे, तो उसको हम क्या, उसके प्रति भी हमारी जो अनुक्रिया है वो सेम हो जाती है, ठीक है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, कंडीशनिंग, यानी कंडीशनिंग। जैसे कि क्लास में अगर शिक्षक आता है और बच्चे, जैसे क्लास में बच-, शिक्षक आता है और वो आपका क्या है, नेचुरल स्टिमुलस, ठीक है ना, और बच्चे चुपचाप हो जाते हैं, तो वो क्या है, नेचुरल रिस्पॉन्स। शिक्षक क्लास में आया, बच्चे हो गए चुप, तो क्लास में टीचर का आना क्या है, नेचुरल स्टिमुलस, यानी कि आपका एक तरीके से, अ, प्राकृतिक, अ, स्टिमुलस मतलब क्या हो गया, उद्दीपन, प्राकृतिक उद्दीपन, और ये हो गया प्राकृतिक अनुक्रिया, ठीक है ना। लेकिन सपोज करो अगर टीचर क्लास में नहीं आ रहा और जो मॉनिटर है, मॉनिटर ये कह दे कि भाई गु-, टीचर आने वाला है, तो टीचर आने वाले हैं तो बच्चे क्या करेंगे, अपने आप ही चुप हो जाएंगे। मतलब क्या हुआ, हुआ क्या, वो कंडीशनल रिस्पॉन्स हो गया, मतलब शिक्षक तो नहीं आए, ठीक है ना, लेकिन बच्चे अपने आप ही चुप हो गए। तो जो यहाँ पर मॉनिटर है उसने किसका काम किया, कंडीशनल स्टिमुली का काम किया कि देखिए हम, उन्होंने क्या किया, जो उद्दीपक था वहाँ पर टीचर था, उसको किससे रिप्लेस कर दिया, उसको मॉनिटर से रिप्लेस कर दिया और उससे जो अनुक्रिया आई वो कैसी आई, कंडीशनल रिस्पॉन्स आई। ये इसको अपने ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद अगला आता है, जब बच्चे किसी अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास के द्वारा उन सीखे जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। ये विचार किसके द्वारा दिया गया? फिर से किसके अंतर्गत आता है दोस्तों? थॉर्नडाइक के अभ्यास के नियम के अंतर्गत आता है। तो जैसे कि हमने डिस्कस किया था, ठीक, कि अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम और इसके अलावा प्रभाव का नियम, ठीक है। तो ये सारे नियम इनके द्वारा दिए गए हैं, ठीक है ना। और प्रयत्न और भूल का सिद्धांत भी इनके द्वारा दिया गया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। व्यवहारवाद में के जनक भी इनको माना जाता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद अधिगम में प्रभाव का नियम किसने दिया था, अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया, कौन थे? थॉर्नडाइक थे, ठीक है। अंतर्दृष्टि द्वारा सीखने का जो सिद्धांत में कोहलर ने किसका प्रयोग किया था, अभी हमने बताया था कि जो अंतर्दृष्टि का जो सिद्धांत है यानी सूच का सिद्धांत है वो गेस्टाल्टवादी हैं। तो गेस्टाल्टवादी ने वन मानुस थे, वन मानुस पे इन्होंने प्रयोग किया था। सुल्तान नामक एक चिंपैंजी था, इन पर इन्होंने चार प्रयोग किए थे, ठीक है। इन्होंने का जो प्रयोग था, इन्होंने क्या किया था, कमरे में केले टांग दिए थे एक हाइट पर, उसके बाद क्या किया था, कुछ बॉक्स रखे हुए थे। तो भाई ऑफकोर्स जो बंदर है वो क्या करेगा, वो केले को प्राप्त करने की कोशिश करेगा, पहले तो नहीं पा पाया, तो उसके बाद उसने क्या किया, धीरे धीरे बक्स को क्या किया, एक लाइन पे रखा और उसके ऊपर चढ़ के उसने केले प्राप्त कर लिए। तो उन, इससे ये सिद्ध हो गया कि जो बंदर है या चिंपैंजी है उसने अपनी सूझ का प्रयोग किया, ठीक है ना, सूझ का प्रयोग करके उसने केले को प्राप्त कर लिया, यानी कि उसने अपने व्यवहार में परिवर्तन पा लिया, यानी कि उसने अधिगम कर लिया सूझ के आधार पर, ठीक है। इसके बाद आता है सीखने का प्रयास एवं भूल का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया कौन है, ये भी थॉर्नडाइक ही है, ठीक है। इसके बाद अगला आता है क्रिया प्रसूत सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया। क्रिया प्रसूत के बारे में अब आपको बता चुका हूँ, अब आपके लिए क्वेश्चन बहुत सिंपल हो चुके होंगे। क्रिया प्रसूत का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है, स्किनर ने किया है, ठीक है ना। क्रिया प्रसूत का मैंने आपको पहले ही बोला है कि पहले क्या होगा, रिस्पॉन्स होगा, उसके बाद आपका क्या होगा, पहले आप अनुक्रिया करेंगे और उसके बाद उद्दीपन आएगा, और उसमें अगर आपको रेनफोर्समेंट मिल जाए यानी प्रबलन मिल जाए तो फिर उसके बाद आपकी अनुक्रिया करने की यानी सही अनुक्रिया करने की संभावना बढ़ जाती है। इसको हम बोलते हैं क्रिया प्रसूत का सिद्धांत, ठीक है ना। यहाँ पर जो भी आपकी अनुक्रिया है वो आपकी ऐच्छिक हो जाती है, ठीक है ना। ऐच्छिक है यानी कि आपकी प्राणी की इच्छा पर निर्भर करती है, ये भी ध्यान में रखना है। यहाँ पर जो आपकी प्रतिक्रिया है वो आपकी ऐच्छिक है, इसी के इसलिए इसको मानवीय व्यवहार बोला जाता है। क्रिया प्रसूत का जो व्यवहार होता है मानवीय व्यवहार होता है, ठीक है। जबकि आपका जो उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत है वो ये कहता है कि आपके सामने अगर उद्दीपन होगा तो आप अनुक्रिया करेंगे ही करेंगे, आपकी इच्छा पर निर्भर नहीं करता, वो जानवरों का व्यवहार है, ठीक है। इसके बाद अगला आता है कोहलर का निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, ठीक है भाई। कोहलर का संबंध किससे है, अधिगम के सिद्धांत से। अभी तक हम अधिगम ही तो पढ़ रहे हैं, तो अधिगम के सिद्धांत से संबंधित है, ठीक है ना। इसके बाद निम्नलिखित में से सीखने के मुख्य नियमों में शामिल कौन नहीं है। देखिए सीखने के मुख्य नियम अभी आपको बताया था, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। इसके बाद जो इसमें आता है बहु अनुक्रिया का नियम। दोस्तों ये सीखने का मुख्य नियम नहीं है, सीखने का गौण नियम है। इसको क्या बोलते हैं, गौण नियम। देखिए पांच गौण नियम इन्होंने दिए थे। पांच गौण नियम क्या क्या दिए थे, मानसिक स्थिति का नियम था, सहचर्य परिवर्तन का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, बहु अनुक्रिया या बहु प्रतिक्रिया का नियम है, और उसके बाद आता है समानता का नियम, ठीक है ना। तो बहुप्रतिक्रिया का जो नियम है ये गौण नियम है, किस पर आधारित है? ये प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत पर आधारित है ना। जब व्यक्ति के सामने कोई भी जब नवीन समस्या आती है तो उसको सुलझाने के लिए विविध प्रकार की क्रियाएं करता है और तब तक करता है जब तक कि वो सही अनुक्रिया की खोज नहीं कर लेता है, ठीक है ना। ऐसा होने पे क्या होता है, इसकी समस्या सुलझ जाती है और उसको संतोष मिल जाता है। तो इसी को क्या बोलते हैं, बहु अनुक्रिया का नियम है। लेकिन ये कैसा नियम है, गौण नियम है, इसको अपने ध्यान में रखेंगे। पांच गौण नियम है, तीन मुख्य नियम है थॉर्नडाइक द्वारा दिए गए हैं। तो आई होप ये दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आई होगी और आपके लिए लाभदायी सिद्ध होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के संग। Good bye.